चात्रो इससे पहले की वीडियो में हमने परिछेद कर्मान का दो पड़ा है अब हम परिछेद कर्मान का तीन पड़ते हैं इस परिशेद में अमर्नाची कहते हैं, मैंने विश्व भर में कला दिरगाओं में विश्व के बड़े बड़े चित्रों कालों के चित्र देखे हैं और सराय हैं, पर जब भी मैं उन्हें देखता तो उन चित्रों में मैं अपने रंगों के लगाये जाने की कल्पना करता था फिर सारा परिदुरुष ही बदल जाता था इन मानव आकृतियों की चित्रों में मूर्तिशिल्प का समनवय था स्री रंगों के बिना जहां उन्हें रेखाओं से आकृतियां बनाई थी महां उनमें मास, मज्जा और अस्तियां तक को देखा जा सकता था रेखाओं वाले चित्रों में एक प्रवा, उर्जा, उमंग और चुस्ति फूर्ति थी लगता था ये आकृतियां अभी समवात करेंगी हाथ पकड़ कर साथ हो लेंगी इतनी जिवन्ता रंग रेखाओं से उनका प्यार उनकी हर साज से निह सुर्थ होता जो उनके चित्रों को सजु कर देता लगता था वे हर दुरुष्ट, परिदुरुष्ट, स्तिती और विक्ती को रंगों और रेखाओं में ढाल देंगी इस तरीके से अमरनाथ जी अपने चित्र कारिता करते थी अमरनाथ घर के भीतर क्यानवस पर फूलों, पत्तों, जर्नें और हर्याली के चित्र बनाते वही घर के बाहर की जितनी खुली जमीन थी, माली के साथ उन्होंने उस जमीन को तयार करवाया था सामने की जमीन में बगीचा बनाया था, जिसमें रंग बिरंगे मौसम के फूल क्यारियों में लगाये थे उन्होंने रुत्वों के क्रंद से फूलों के पौदे लगवाये थे कर्मी के बाद बरसाथ और बरसाथ के बाद सर्दी के पौदों में फूल खिलते घर के पीछे की जमीन में उन्होंने फूलों के पेड लगाये थे घर की चार धिवारी के साथ फुलो और फलो की बेले चड़ा दी थी घर और बहार के लोग आच्चारे से उनकी ओर देखते थे वो हसते मैं जीवन का व्याकरन बना रहा हूं जीवन के अचूते सच के शिकर पर चड़ने के लिए सीडिया लगा रहा हूं कहकर बड़ी जोर से हसते थे डॉक्टर ने खून की फिर से जाज करवानी के लिए कहा था खून की जाज की रिपोर्ट आई तो वो परेशान हो गया था डॉक्टर साब परेशान हो गया थे गर के लोग चिंतित थे अब क्या होंगा डॉक्टर ने बताया था बीमारी फिर से पसर रही है उनकी दाई बाय में खून की गर्दिश बंद हो गई थी धीरे धीरे बाह हिलाना भी मुश्किल हो गई थी बाह निर्जो होकर काटसी हो गई थी बहुत सारी दवाईया दी जा प्रही थी घर पर रही नर्स रख ली गई ती गर का कोई न कोई सदस्त भी आस पास अमरणाट जी के रहता था डॉक्टर ने बताया जहर फैल गया है आप और रुखना नहीं जा सकता है पहले से भी जादा भयावोस्ती थी यहने पहले से भी जादा दर की हालत हो चुकी थी भाहां काटनी पड़ी गर के लोग ये ख़बर सुनकर सुन हो गये थे लेकिन फैसला तो बाबो जी को ही लेना था वे वैसे ही हसते हसते थे अमर नाजी को यह ख़बर सुनाई गई तो वो यह ख़बर सुनने के बाद में भी पैरे बच्चों हसते ही रहे अब अगला परिछे हम आते वीडियो में देखते हैं